हेलो मेरे प्यारे दोस्तों तो कैसे हैं आप आज हम देखेंगे पांच ऐसी घोस्ट वीडियोस जो मेरे खयाल में आपने पहले कभी नहीं देखी होंगी तो चलिए फिर शुरू करते हैं मनिला फिलिपीन स्थित कालू कान स्कूल में पढ़ने वाले कुछ स्टूडेंट्स और उनके टीचर्स दावा करते हैं कि यहां एक सफेद कपड़ों वाली औरत का भूद भटकता है जिसे वे पुतिंग गिनांग यानि वाइट लेडी के नाम से जानते हैं अब जैसा की हमेशा की तरह होता है ज्यादतर लोगों ने इस कहानी पर तब तक विश्वास नहीं किया जब तक ये वीडियो इंटरनेट पर वाइरल नहीं हुई साल 2009 की इस वीडियो में एक सफेद कपड़ों वाली फिगर छत पर खड़ी हुई देखी चा सकती है जो ऐसा लग रहा है मानो वहां एक अठा हुए स्टूडेंस की तरफ देख रही हो मगर इवेंट में मौजूद लोगों की माने तो उन्होंने सेरिमनी के दौरान ऐसी कोई आकरिती नहीं देखी उन्हें तो ये वीडियो देखने के बाद पता चला कि कोई उपर खड़ा हुआ था साओधिय अरेबिन घोस्ट हंटर एडवेंचर आला इस वीडियो में जैदा से 49 किलो मीटर नौर्थ में स्थित दहाबान शहर में एक घर की इन्वेस्टिगेशन करते हुए दिखाई देते हैं जिसके बारे में माना जाता है कि यहां किसी मरे हुए पड़ोसी की बुरी आत्मा भटकती है और जैसा कि हम एकस्पेक्ट कर सकते हैं चीजें उसी हिसाब से जाती हैं जैसे इस घर की बैक स्टोरी है बिसम ल्लाह बिसम ल्लाह रह्मान रहीम बिसम ल्लाह बिसम ल्लाह रह्मान रहीम बिसम ल्लाह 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 ऺिस्म सानला शालत शार पाकुन के उंगर भया मैंने अपता है अालया कि भना है क्षब शयो़े containing आ॥igen यल्दी ओ Glad जपता है जो जना जलती है श क्विक ला Hazा जा जयो जो खता है जर्ट क्षब मोगत का का यल्दी प्रेस है 안 ब़ंता है अालया जलता है जालया है लुलार जा चाहां जो खता हैं ऑाले जालता है भूञें लूजे एिना डिमाए तेक फर्जार लूट पाए है ठड़ हैदम हाए ट्स फर्र हो दंगे? यूएली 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 यूएल आखिर में जब चीजे नहीं रुकती तो आला वहां से निकलना ही बहतर समझते हैं तो क्या ये घर सच में हॉंटेड है या किसी तरह वियूर्स को जहांसा देने की कोशिश आप खुद ही तै कर लीजिए फेस्बुक पर 31 मैं 2019 को पब्लिश एक वाइरल वीडियो ने देखने वाले हर यूजर को डरा कर रख दिया क्योंकि उसमें सेक्यारिटी गार्स ने कथे तोर पर किसी भूत को पार्क में जूला जूलते हुए कैमरे में कैद किया चिली के रहने वाले पैट्रिशियो अरन सीबिया और उनके साथ ही जब देर रात किसी पार्क में लगे सर्वेलेंस कैमरास की जांच कर रहे थे तो उन्होंने कुछ बहुत ही अजीब चीज को देखा पार्क में लगा एक जूला अपने अप हिल रहा था जैसे कोई उस पे बैठा हो जिसे तुरंद पैट्रिशियो के एक साथ ही ने अपने कैमरे में कैद कर लिया कि गहाँ कर सक्ष्म होग्त Christ धaffे एत बन्होंडने छावे लिए वब कानी शेवए हो झाति बन्होंन वे अफने क्你看 m जैसे ही वे मॉनिटर की तरफ बढ़े तो उन में से एक ने नोटिस किया कि जूले के पीछे एक काली पर च्छाई खड़ी है मानो वो उसे धगेल रही हो और मिरा वँठwyn। मिरा वढखे के जिवन कनि एकट ब संगरा ज bevorो रुकते क unseren पुम मैं ऌना के बास्वा Cash को ये और О6 सोंब्या टvised ये से लित फिरो祖स कि विभनले ही वास्वा व्या का झिन मेरा मुनरे को बास्वारा संगर को बास्वा awesome पैटरिशियो ने लोकल मीडिया को बताया कि जब वो और उनका दूसरा साथी पार्क में इन्वेस्टिगेट करने गए तो उसे महसूस हूँ आमानों किसी ने उसके हाथ पर जोरदारवार किया हो साथ ही जूले के आसपास का एरिया भी बहुत ठंडा हो चुका था तो क्या ये जूला सच में कोई परचाई ही ला रही थी और उसी ने पैटरिशियो पर हमला किया या ये बस बोर हो रहे कुछ सेक्योर्टी गार्ट तवारा किया गया एक मजाग था तांकि वे न्यूस की हेडलाइन्स बन सकें पैंसलवेनिया में स्थित गैटिसबर्ग नैशनल पार्क बदनाम है अमेरिका की सबसे भयानक रहे युद की लड़ाई बैटल आफ गैटिसबर्ग के लिए साथ ही यहां गैटिसबर्ग नैशनल सेमेटरी भी मौजूद है जिसमें छे हजार से भी अधिक सैनिकों और सिविलियन्स को दफनाया गया था इस अगली वीडियो में जब किसी टूरिस्ट ने पेड़ों के बीच एक अजीब चमकते हुए और्ब को देखा तो उसने उसे रेकॉर्ड करना शुरू कर दिया मगर वो इस बात से बिलकुल अंजान थी कि कैमरे में कुछ और भी कैद हो रहा है कुछ बहुत ही अजीब हरासा मानिया अजीब है इसे फिल्माने वाली औरत का दावा है कि रेकॉर्डिंग के टाइम उसे ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया ये तो उसे तब मालुम पड़ा जब उसने वीडियो को दोबारा रिवियू किया अब हो सकता है कि ये CGI से बनाई गई एक फेक वीडियो हो मगर कमेंट सेक्शन में बहुत से लोग इसे असली करार दे रहे हैं क्योंकि उन में से कईयों ने खुद ऐसी आकरितियां देखी है और वैसे भी गेटिसबर्ग से रिलेटेड काफी सारी वीडियोस आनलाइन मौजूद हैं ये बात शुरू ही 14 नवंबर 1970 को जब अमेरिका की सदन एरलाइन का एक प्लेन वेस्ट विर्जीनिया के हंटिंग्टन एरपोर्ट के पास बनी एक पहाड़ी से टकरा गया और उसमें सवार सभी 70 यात्रियों की मौके पर ही मौत हो गई जिसके बाद लाशों की शिनाक्त के लिए उन्हें हंटिंग्टन ट्राइस्टेट एरपोर्ट पर लाया गया पर आज ऐसा लगता है कि शायद वो मरे लोग इस एरपोर्ट से कभी बाहर ही नहीं निकल पाए इसी एरपोर्ट पर काम करने वाले फेस्बुक यूजर वेसली मूर बताते हैं कि उनकी डूटी उसी बिल्डिंग में होती है जिसमें उन लाशों को रखा गया था और इस छोटे से एरपोर्ट पर काम करते वक्त उन्हें काफी सारी अजीब घटनाओं का सामना भी करना पड़ा जिनमें दर्वाजों का अपने आप खुलना भी शामिल है So from the beginning or the entrance area of the private side where I'm located as you come to the front door and you walk in there is my desk area and then these are the doors that open by themselves and this is the kitchen area and then this is the door that also opens by itself but as you can see the only way through this door is with a scan card and this is our firehouse where the bodies were actually stored कई सारी रहसे में चीजों को महसूस करने के बाद वेसली ने अपनी सारी शिफ्ट्स को रेकॉर्ड करना शुरू कर दिया और एक रात जब वे अकेले थे तो उनके साथ ये हुआ रहसे में चलिफनी सारी के ले 17चरण पर शैसे तो Second सेशीं में होद सारी हुआ स्था कर दिते हैं रूम में लगे सीसी टीवी से भी ये साफ हो जाता है कि उनके साथ आखिर क्या हुआ तो दोस्तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपके पास भी ऐसी कोई वीडियो है जो आप चाहते हैं कि मैं अपनी किसी लिस्ट में शामिल करूँ तो आपको बस मुझे फेस्बुक या इंस्टाग्राम पर उसे सेंड करना है और ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही आप चाहें तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेस्बुक पर भी फॉलोग कर सकते हैं तो अब फिर जल्दी मुलाकात होगी आपसे एक और नई वीडियो के साथ हाओट